नमस्कार, मेरा नाम है निवेदिता शांडिल्य और आप देख रहे हैं Molitics. Ayodhya में इस वक्त मंदिर राम का नहीं, राजनीति का बन रहा है। ये हमारी व्यक्तिगत राय नहीं है, हिंदू धर्म के झंडा बरदार साधु संत शंकराचार्य ये बात कह रहे हैं। इस समय आप गोदी मीडिया में इस बात की चर्चा खूब सुन रहे होंगे कि विपक्षी पार्टियां और नेता हिंदू धर्म विरोधी हैं क्योंकि वो 22 जनवरी को रामलला की Pran Pratishtha में नहीं जा रहे हैं। लेकिन क्या इन गोदी चैनलों और एंकरों की इतनी हिम्मत है कि वो Pran Pratishtha का बायकॉट करने वाले चारों शंकराचार्यों को भी हिंदू धर्म का विरोधी कह पाएं? सवाल हमारा आपसे भी है कि क्या भाजपा अब हिंदू धर्म से बड़ी बन चुकी है? अगर नहीं तो भाजपा का विरोध हिंदू धर्म का विरोध कैसे है? देश के दंगाई पत्रकार इस समय राम मंदिर के बहाने खूब सांप्रदायिक बातें कर रहे हैं, विपक्ष को बुरा भला सुना रहे हैं। अमन चोपड़ा ने तो कांग्रेस द्वारा राम मंदिर जाने के आमंत्रण को ठुकराए जाने के बाद कांग्रेस को कम्युनल का तमगा दे दिया और भाजपा को सेक्युलर होने का क्लीन चिट दे दिया। हालांकि ये सवाल बिल्कुल जायज है कि आखिर कांग्रेस ने राम मंदिर जाने का न्योता क्यों ठुकरा दिया है। चिंता मत करिए, हम आपको पूरी जानकारी देंगे। कांग्रेस के साथ साथ बाकी विपक्षी दलों और साधु संतों द्वारा राम मंदिर Pran Pratishtha के बहिष्कार का कारण भी बताएंगे। गोदी मीडिया के भक्तों की रुदन से उलट तथ्यों के साथ इस मामले को समझेंगे हम इस वीडियो में। राम मंदिर Pran Pratishtha धार्मिकता का कम और विपक्ष को घेरने और बदनाम करने का मौका ज्यादा लग रहा है। कांग्रेस से पहले सपा अध्यक्ष द्वारा राम मंदिर का निमंत्रण ठुकराए जाने पर बवाल छिड़ा। अखिलेश यादव को यह निमंत्रण विश्व हिंदू परिषद के नेता आलोक कुमार देने गए। अखिलेश यादव ने न केवल न्योता लेने से मना कर दिया, बल्कि आलोक कुमार से उनकी तीखी बहस भी हो गई। सपा नेता ने कहा है कि हम जिन्हें जानते नहीं हैं उन्हें न तो निमंत्रण देते हैं और ना ही उनसे कोई निमंत्रण स्वीकार करते हैं। दूसरी तरफ ममता बनर्जी ने भी इस पूरे कार्यक्रम को भाजपा की नौटंकी बताया है। ममता बनर्जी ने कहा है कि चुनाव से पहले मंदिर का उद्घाटन करना भाजपा की नौटंकी है। इन लोगों पर गोदी मीडिया अभी पेड स्क्रिप्ट बना ही रहा था कि उनके हाथ एक बड़ा शिकार लग गया। कांग्रेस निमंत्रण को स्वीकार करेगी या ठुकराएगी, इस पर बहुत दिनों से सवाल उठ रहे थे। कांग्रेस भी अपना स्टैंड साफ करने में झिझक रही थी, मगर अंततः कांग्रेस ने राम मंदिर जाने के न्योते को ससम्मान अस्वीकार कर दिया। पार्टी की तरफ से बयान जारी करके कहा गया कि पिछले महीने कांग्रेस अध्यक्ष और राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस संसदीय दल की अध्यक्ष सोनिया गांधी और लोकसभा में कांग्रेस पार्टी के नेता अधीर रंजन चौधरी को 22 जनवरी 2024 को Ayodhya में आयोजित होने वाले राम मंदिर के उद्घाटन समारोह में शामिल होने का निमंत्रण मिला है। हमारे देश में लाखों लोग भगवान राम की पूजा करते हैं। धर्म एक निजी मामला है, लेकिन आरएसएस BJP ने लंबे समय से Ayodhya में मंदिर को राजनीतिक प्रोजेक्ट बनाया है। कांग्रेस के इस बयान के बाद से भाजपा कांग्रेस को रामद्रोही कहने लगी, पर कांग्रेस की बात से भाजपा से ज्यादा गोदी मीडिया के पत्रकार नाराज हो गए। कांग्रेस का सेल्फ गोल, सांप्रदायिक कांग्रेस, BJP अब की बार 400 के पार जैसे नारे टीवी पर खूब चलने लगे। एक गोदी पत्रकार ने तो भाजपा को सेक्युलर और कांग्रेस को कम्युनल का तमगा दे दिया। खूब हो हल्ला मचाना शुरू किया कि कांग्रेस राजनीति कर रही है, मंदिर का विरोध कर रही है। अब इन बिकाऊ पत्रकारों को कौन समझाएगा कि विरोध मंदिर का नहीं, भाजपा के राजनीतिक इवेंट का हो रहा है। भाजपा द्वारा राम मंदिर पर की जा रही राजनीति का विरोध करने वालों पर राजनीति खेलने का आरोप लगाया जा रहा है। सवाल तो ये भी उठता है कि भाजपा 2024 के चुनावों के पहले हड़बड़ी में आखिर क्यों आधे अधूरे मंदिर में Pran Pratishtha कर रही है। मंदिर का उद्घाटन जल्द से जल्द धार्मिक कारणों से नहीं बल्कि राजनैतिक कारणों से किया जा रहा है। भाजपा द्वारा मंदिर को चुनावी मोहरे की तरह इस्तेमाल करने पर सवाल कब पूछे जाएंगे? गोदी पत्रकारों ने साबित कर दिया है कि विपक्ष तुष्टीकरण की राजनीति खेल रहा है, इसीलिए राम मंदिर की Pran Pratishtha में नहीं जा रहा। लेकिन क्या ये गोदी पत्रकार बताएंगे कि देश भर के साधु संत शंकराचार्य किसके तुष्टिकरण की राजनीति खेल रहे हैं जो कि कार्यक्रम का बहिष्कार कर रहे हैं? चारों प्रमुख शंकराचार्यों ने इस कार्यक्रम में जाने से मना कर दिया है। पुरी के शंकराचार्य निश्चलानंद सरस्वती ने तो यहाँ तक कह दिया कि योगी और मोदी अभी तो खुश हैं, आगे चलकर कालांतर में यूपी में तीन मिनी पाकिस्तान बन जाएंगे। Ayodhya की तरह काशी और मथुरा में भी मस्जिद बनेगा। उन्होंने ही हाल ही में काफी वायरल बयान दिया कि मोदी लोकार्पण करेंगे, मूर्ति को स्पर्श करेंगे तो क्या मैं वहां तालियां बजा करके जय जयकार करूंगा? मेरे पद की भी मर्यादा है। राम मंदिर में मूर्ति की Pran Pratishtha शास्त्रों के अनुसार होनी चाहिए, तो फिर ऐसे आयोजन में मैं क्यों जाऊं? उनके साथ ही पुरी गोवर्धन मठ के शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद ने भी कह दिया कि वो Pran Pratishtha में शामिल नहीं होंगे। इसके साथ ही उन्होंने ये भी घोषणा कर दी कि देश के चारों प्रमुख शंकराचार्य और अन्य धार्मिक गुरु भी इस कार्यक्रम में शामिल नहीं होंगे। इन शंकराचार्यों का कहना है कि ये पूरा का पूरा कार्यक्रम ही शास्त्रों के विरुद्ध हो रहा है। शास्त्रों के अनुसार आधे अधूरे मंदिर में भगवान की प्रतिमा स्थापित नहीं करनी चाहिए और ना ही Pran Pratishtha की जानी चाहिए। अविमुक्तेश्वरानंद कहते हैं कि पूर्व में तत्कालीन परिस्थितियों को देखते हुए बिना मुहूर्त के ही राम की मूर्ति को सन उन्नीस में स्थापित किया गया था, लेकिन वर्तमान में तो स्थितियां अनुकूल हैं। ऐसे में उचित मुहूर्त और समय का इंतजार किया जाना चाहिए। और इतना ही नहीं, उन्होंने राम मंदिर ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय सहित सभी पदाधिकारियों के इस्तीफे की भी मांग की। वो चंपत राय के उस बयान से बेहद नाराज हैं जिसमें उन्होंने कहा था कि राम मंदिर रामानंद संप्रदाय से जुड़े लोगों का है, शैव और शाक्तों का नहीं। इन सारी बातों से ये साफ है कि इस समय न केवल विपक्ष बल्कि साधु संतों का इतना बड़ा समूह Pran Pratishtha आयोजन का विरोध कर रहा है। इस विरोध के कारणों को सुनने समझने की जगह भाजपा की गोदी मीडिया की सेना लोगों को गाली देने के काम पर लग गई है। कुछ चैनल तो भरपूर कोशिशों में लगे हुए हैं कि शंकराचार्यों को भी धर्म विरोधी साबित कर दें। हालांकि भक्ति में गोदी मीडिया से और उम्मीद की भी क्या जा सकती है। ये वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। और इस पे अगर आप अपनी राय रखना चाहते हैं, कोई टिप्पणी करना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बता दें। और वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल Molitics को सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद।